नमस्कार, स्वागत है आप सभी anganbari बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज का ये वीडियो anganbari बहनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसे कि उनके लिए एक खास निर्देश आया है anganbari सेविका और सहायिकाओं के लिए कि अगर आपने ये काम समय पर पूरा नहीं किया तो आपका जो मानदेय है वो मानदेय स्थगित कर दिया जाएगा, यानी मानदेय रोक दिया जाएगा। तो आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में किस कारण से आपका जो मानदेय है वो रोका जाएगा और कब तक आपको जो है कि ये काम पूरा कर लेना है। तो आज की ये वीडियो सभी anganbari बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को कंप्लीट जरूर देख के ही जाइएगा और वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि समाज कल्याण विभाग icds निदेशालय बिहार की तरफ से ये लेटर जारी किया गया है। इस लेटर को देखिए छब्बीस ग्यारह को जारी किया गया था, जिसमें संचिका संख्या दिया गया है पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन और इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds. तो icds की तरफ से ये लेटर जारी हुआ है और किनको जारी हुआ है तो सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी को, पूरे बिहार में जो भी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी हैं उनको ये लेटर भेजा गया है। किस संबंध में ये लेटर भेजा गया है यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो इस लेटर का जो विषय दिया गया है कि e-shram पोर्टल पर अपना निबंधन नहीं कराने वाली anganbari सेविका सहायिकाओं का मानदेय भुगतान स्थगित रखने के संबंध में। तो जी हाँ, anganbari बहनों के लिए ये काफ़ी सख्त निर्देश है। जिन्होंने अभी तक अपना e-shram कार्ड नहीं बनवाया है तो उनके लिए ये लेटर भेजा गया है कि आप लोग अपना e-shram कार्ड जल्द से जल्द बना लें, नहीं तो आपका जो मानदेय है वो मानदेय रोक दिया जाएगा। तो आप सभी anganbari बहनों को पैनिक नहीं होना है। e-shram पोर्टल पे आपको निबंधन करने नहीं आता है तो हमने इस इसका ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड किया है जो कि e-shram पोर्टल पे आप लोग खुद से अपना e-shram कार्ड बना सकते हैं। तो अगर आप लोग अपना e-shram कार्ड नहीं बनाए हैं तो हमारे उस वीडियो को देखकर आप स्टेप बाय स्टेप खुद से ही अपना e-shram कार्ड बना सकते हैं। तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाकर आप लोग e-shram कार्ड का जो आ, पोर्टल है आप लोग अपना निबंधन खुद से कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। महाशय, उपर्युक्त विषय के संबंध में कहना है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेशानुसार सभी कामगारों का डाटाबेस संधारित किया जाना है। उक्त आदेश के आलोक में anganbari सेविका और सहायिकाओं का e-shram पोर्टल पर निबंधन किया जाना है। निदेशालय द्वारा पत्र एवं दूरभाष पर कई बार निर्देश देने के बावजूद शत प्रतिशत योग्य anganbari सेविका सहायिका का e-shram पोर्टल पर निबंधन नहीं कराया गया है। तो इसके पहले भी लेटर जारी हुए थे जिसमें आपको स, आप सभी को निर्देश आया था कि आप लोग अपना e-shram पोर्टल पर जाकर निबंधन करा लें, रजिस्ट्रेशन करा लें। तो अभी तक जो anganbari सेविका सहायिका e-shram पोर्टल पर निबंधन नहीं करा पाई हैं उनके लिए ये निर्देश दिया गया है कि आप लोग जल्द से जल्द अपना जो esharm card है वो जल्द से जल्द बनवा लें। और इससे पहले जो लेटर आया हुआ था आप सभी ने देखा होगा, उसका जो लास्ट डेट रखा गया है कि esharm पोर्टल पर तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक आपको अपना esharm कार्ड बनवा लेना है। तो जितने भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाएँ esharm कार्ड से वंचित हैं तो वो अपना रजिस्ट्रेशन तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से पहले अवश्य करा लें, वरना उनका जो मानदेय है वो मानदेय स्थगित कर दिया जाएगा। उक्त के संबंध में निर्देश दिया जाता है कि अविलंब योग्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं का esharm पोर्टल पर अपना निबंधन कराना सुनिश्चित किया जाए तथा जिन योग्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं द्वारा esharm पोर्टल पर अपना निबंधन नहीं कराया गया है उनका मानदेय निबंधन होने तक स्थगित रखा जाएगा। तो आपका जो मानदेय है वो स्थगित रखा जाएगा जब तक आपका निबंधन यानी esharm पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं हो जाता है तब तक आपका मानदेय जो है रोक के रखा जाएगा। तो जितना जल्द हो सके आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन करा लें। अगर आप लोग खुद से भी esharm कार्ड नहीं बना सकते हैं तो आप लोग अपने ऑफिस से संपर्क कीजिए और आपका जो डाटाबेस है वहाँ पे जमा कर दीजिए, वो आपका निबंधन esharm पोर्टल पर कर देंगे तो वहाँ से जो आपका esharm कार्ड है वहाँ से बन जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।